हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जियोग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो मैंने आपको आगामी HP JBT commission, SI conductor, JOIT post को नौ सौ पैंसठ, पंचायत ऑडिटर, PATWARI और वेरियस एग्जाम जो आने वाले समय में कंडक्ट किए जाने हैं, उन सभी एग्जाम में ये क्वेश्चंस जो होंगे वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, आपने करना क्या है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स से ज़रूर बना लेने हैं, क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। Instagram आईडी का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, इसमें बोला गया कि भारत के किस राज्य की तट रेखा जो है वो सबसे लंबी है। तो किस स्टेट की जो कोस्ट लाइन है वे सबसे लंबी है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वे आपका गुजरात। ये आपने याद रखना है, गुजरात स्टेट की जो तटरेखा है, कोस्ट लाइन है, वे सबसे लंबी है। कितनी लंबी है? 1600 किलोमीटर है, ये आपने याद रखना है। अब कोस्ट लाइन क्या होती है ये आपको पता होना चाहिए। कोस्ट लाइन होती है जो समुद्र के साथ, समुद्र के साथ जो जिसकी सीमा लगती है, तो सबसे लंबी सीमा जो है वो लगती है समुद्र के साथ। कोस्ट लाइन सबसे लंबी जो है वो किसकी है? वो गुजरात की है। अब डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। नौ भारतीय राज्यों में तटरेखा है, ये आपने याद रखना है। कितनी इंडियन स्टेट्स में कोस्ट लाइन है, तो नौ, नौ स्टेट में, नाइन स्टेट्स में, जिनकी कुल लंबाई जो है द्वीपों को मिलाकर 7517 किलोमीटर है और मुख्य भूमि जो है वो 6100 किलोमीटर है, ये आपने याद रखना है। गुजरात स्टेट की सबसे लंबी तटरेखा है, 1600 किलोमीटर है। उसके बाद आंध्र प्रदेश का नाम आता है, ये आपने याद रखना है। तो सबसे लंबी जो कोस्ट लाइन है वे किसके स्टेट की है? वे गुजरात स्टेट की है। गुजरात के बाद आंध्र प्रदेश की है, ये भी आपने याद रखना है। तो आंध्र प्रदेश के बाद महाराष्ट्र की है, ये भी आपने याद रखना है। सबसे लंबी गुजरात की है, गुजरात के बाद आंध्र प्रदेश की है और आंध्र प्रदेश के बाद महाराष्ट्र स्टेट की है। अगले प्रश्न में चलते हैं। भारत के कितने राज्यों की जो सीमा है वे पाकिस्तान के साथ लगती है? तो भारत के आपको पता है चार राज्यों, अब जम्मू कश्मीर जो है वो स्टेट नहीं है, अब ये एक यूटी है। तो भारत के कितने राज्यों की सीमा जो है पाकिस्तान के साथ लगती है? आपको पता है पंजाब हो गया, राजस्थान हो गया और गुजरात हो गया। इन तीन स्टेट्स की जो सीमा है वह आपकी पाकिस्तान के के साथ लगती है। जम्मू कश्मीर जो है अब ये एक स्टेट नहीं है, अब एक केंद्र शासित प्रदेश है, यूनियन टेरिटरी है, ये आपने याद रखना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा गया है। तो कितनी स्टेट्स की जो सीमा है वे आपकी पाकिस्तान के साथ लगती है, तीन स्टेट्स की लगती है। किस किस की? राजस्थान, पंजाब और गुजरात की। अगर यूटी पूछा जाए तो यूटी जो है वो आपकी जम्मू कश्मीर जो है वो यूटी दो अलग यूटीज़ में इसको विभाजित कर दिया गया, एक लद्दाख और एक जम्मू कश्मीर। अगले प्रश्न में चलते हैं, कितने देश भारत के ज़मीनी पड़ोसी हैं, यानी कि लैंड मेंबर्स जो नेबर्स हैं, ज़मीनी पड़ोसी जो हैं वो भारत के कितने देश हैं, ये आपने याद रखना है। तो सात जो हैं वो लैंड मेंबर्स हैं जिनकी जो सीमा है वे भारत के साथ लगती है। ये आपने याद रखना है श्रीलंका को छोड़कर, श्रीलंका को छोड़कर जो कि भारत का ज़मीनी पड़ोसी नहीं है, श्रीलंका जो देश है वे आपका ज़मीनी पड़ोसी नहीं है, इसको छोड़कर भारत के सात लैंड मेंबर्स हैं। अब ये कौन कौन से हैं आपको पता है, अफगानिस्तान हो गया, पाकिस्तान हो गया, चीन हो गया, नेपाल हो गया, भूटान हो गया, बांग्लादेश हो गया और म्यांमार हो गया। ये सात कंट्रीज़ हैं जो भारत के ज़मीनी पड़ोसी हैं। श्रीलंका जो है वो ज़मीनी पड़ोसी नहीं है, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, भारत का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो दक्षिणतम बिंदु जो है भारत का वे आपका इंदिरा पॉइंट है, ये आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। भारत का जो दक्षिणतम बिंदु है वे कौन सा है? इंदिरा पॉइंट है, जो कि कहाँ पर है? वे ग्रेट निकोबार द्वीप में है। बात करते हैं उत्तरतम बिंदु के बारे में, तो उत्तरतम बिंदु जो है वो आपका इंदिरा काल में है, जो कि जम्मू कश्मीर में है। पश्चिमी बिंदु जो है वो बिंदु जो है वो गौर मोता है, जो कि गुजरात में है। पूर्वी बिंदु किबिथू है, जो कि अरुणाचल प्रदेश में है। और मुख्य भूमि की दक्षिणतम सीमा जो है वो कन्याकुमारी तमिलनाडु में है, ये आपने याद रखना है। तो भारत का दक्षिणतम बिंदु जो है वो आपका कौन सा है? वे इंदिरा पॉइंट है, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न में चलते हैं, विश्व के मानचित्र पर भारत जो है वो किस गोलार्ध में स्थित है? तो विश्व के मानचित्र पर भारत जो है वो आपको पता है उत्तरी गोलार्ध और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, ये आपने याद रखना है। इसको हम थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं, इसको थोड़ा हम डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। अब भारत की स्थिति के बारे में बात करते हैं तो भूमध्य रेखा के उत्तर में ये आठ डिग्री चार और सैंतीस डिग्री छः उत्तरी अक्षांश और अड़सठ डिग्री सात तथा सत्तानवे डिग्री पचपन पूर्वी देशांतर के बीच ये स्थित है भारत, ये आपने याद रखना है। इसका कुल क्षेत्रफल जो है बत्तीस लाख सत्तासी हज़ार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर है, जो विश्व क्षेत्रफल का दो दशमलव चार दो प्रतिशत है, ये आपने याद रखना है।
और भारत की जो पूर्व से पश्चिम की चौड़ाई जो है वो आपकी 2933 किलोमीटर है और उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई है वो 3214 किलोमीटर है, ये भी आपने याद रखना है। अगले प्रश्न में चलते हैं, काल्पनिक रेखा जो भारत के मध्य से गुजरती है उसे क्या कहा, कहा जाता है? तो काल्पनिक रेखा जो भारत के मध्य से गुजरती है उसे कर्क रेखा कहा जाता है। कर्क रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर कहा जाता है। इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार पूछा गया है। अब बात करते हैं कर्क रेखा के बारे में। तो भारत में कर्क रेखा जो है वो आठ राज्यों, ये आपने याद रखना है, कर्क रेखा जो है वो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। अब ये आठ राज्य कौन कौन से हैं ये आपने नाम नोट कर लेना है। गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम जो है ये आठ स्टेट्स हैं जहाँ से कर्क रेखा जो है वो गुजरती है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर गुजरती है। तो ये आपने नोट डाउन जरूर कर लेना है। अगले प्रश्न में चलते हैं, कौन सा स्थान दिसंबर में अधिकतम सौर ऊर्जा प्राप्त करता है? तो कोलकाता, दिल्ली, अमृतसर, चेन्नई में बताना है आपने। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा अभी आपका ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, चेन्नई जो है, चेन्नई जो है वो दिसंबर में अधिकतम सौर ऊर्जा जो है वो प्राप्त करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, धनुषकोडी क्या है? तो धनुषकोडी जो है वो क्या है, इंपॉर्टेंट है। तो ये हिंद महासागर और बंगाल की खा-, खाड़ी को मिलाने वाला स्थान है, ये आपने याद रखना है। धनुषकोडी क्या है, ये हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी को मिलाने वाला स्थान है, ये आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा गया है। अगले प्रश्न पे चलते हैं, आईएसटी जिसे इंडियन स्टैंडर्ड टाइम कहा जाता है, भारतीय मानक समय पर आधारित भारत के आधारित रेखा भारत के किस शहर से होकर गुजरती है? तो ये इलाहाबाद से होकर गुजरती है। इलाहाबाद बयासी दशम बयासी एटी टू हाफ डिग्री पूर्वी देशांतर से होकर गुजरती है, ये आपने याद रखना है। तो भारतीय मानक समय पर आधारित रेखा जो है वो भारत के किस शहर, शहर से होकर गुजरती है? तो ये इलाहाबाद नैनी से बयासी, बयासी डिग्री तीस से गुजरती है, ये आपने याद रखना है। और ये ग्रीनविच मीन टाइम से साढ़े पाँच घंटे जो है वो आगे है, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न में चलते हैं, India shares longest border with. तो भारत की जो सीमा रेखा है वो सर्वाधिक किस देश के साथ लगती है? तो सबसे लंबी जो सीमा भारत की लगती है वह किस देश के साथ लगती है? तो ये आपको पता है बांग्लादेश के साथ। बांग्लादेश के साथ भारत सबसे अधिक सीमा जो है वो साझा करता है। अब वो कितने किलोमीटर करता है ये भी आपको पता होना चाहिए। तो चार हज़ार छियानवे, चार हज़ार छियानवे सात किलोमीटर जो है भारत जो है वो बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करता है और उसके बाद भारत चीन के साथ करता है। बांग्लादेश के बाद कितनी करता है? तीन हज़ार चार सौ अठासी किलोमीटर करता है। चीन के बाद भारत पाकिस्तान के साथ सबसे अधिक सीमा साझा करता है। कितनी करता है? तीन हज़ार तीन सौ तेईस किलोमीटर करता है। नेपाल के साथ एक हज़ार सात सौ इक्यावन किलोमीटर, म्यांमार के साथ एक हज़ार छः सौ तरतालीस किलोमीटर, भूटान के साथ नौ सौ छियासठ किलोमीटर और अफगानी अफ़गानिस्तान के साथ सबसे कम, ये आपने याद रखना है, सबसे कम जो सीमा साझा करता है भारत अपने पड़ोसी देश के साथ, वे अफ़गानिस्तान के साथ करता है। कितनी करता है? एक सौ छः किलोमीटर। ये आपने नोट डाउन कर लेना है। तो भारत जो है वो सबसे लंबी सीजा लंबी सीमा जो है वो साझा करता है किसके साथ? बांग्लादेश के साथ। कितनी करता है? चार हज़ार छियानवे दशमलव सात किलोमीटर। अगले प्रश्न में चलते हैं। भारत का दक्षिणतम छोर जो भूमध्य रेखा के समीप है, कहाँ पर स्थित है? तो भू दक्षिणतम छोर जो भूमध्य रेखा के सबसे समीप है वे कहाँ पर है? तो वे इंदिरा पॉइंट पे है। ये आपने याद रखना है। इंदिरा पॉइंट पे है, छः डिग्री तीस एन पे है और कहाँ पर है ये? इन ग्रेट निकोबार में है। ये आपने याद रखना है। तो दक्षिणतम बिंदु जो है वो इंदिरा पॉइंट ग्रेट निकोबार द्वीप में स्थित है। उत्तरतम बिंदु जो है वे इंदिरा काल जम्मू कश्मीर में है। पश्चिमी बिंदु जो है गोरमोता गुजरात में है और पूर्वी बिंदु किबिथू जो है वो जो जो अरुणाचल प्रदेश में है और मुख्य भूमि की दक्षिणतम सीमा जो है वो कन्याकुमारी में स्थित है, तमिलनाडु में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। कर्क रेखा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो है भारत के किस भाग से गुजरती है? तो ये भारत के मध्य भाग से गुजरती है, ये आपने याद रखना है। कर्क रेखा जो है वो भारत के मध्य भाग से गुजरती है, ये भी आपने याद रखना है। और कितनी स्टेट से होकर गुजरती है? तो ये आठ राज्यों से होकर गुजरती है। आठ स्टेट्स के मैंने नाम बता दिए, एक बार फिर बता देता हूँ। गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, त्रिपुरा और मिजोरम से होकर ये गुजरती है। उसी तरह आपको पता होना चाहिए भारत में कुल द्वीपों की जो संख्या है वे दो सौ सैंतालीस है, जिसमें बंगाल की खाड़ी में 204 द्वीप हैं और अरब सागर में कुल तैंतालीस द्वीप हैं, ये भी आपने याद रखना है। और बात करते हैं सबसे अधिक राज्यों के साथ, सबसे अधिक राज्यों के साथ सीमा बनाने वाला जो राज्य है वे कौन सा है? वे उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश जो है वो मैक्सिमम सबसे अधिक राज्यों के साथ सीमा साझा करता है। अब ये कौन कौन से राज्य हैं, कितने हैं और आठ राज्य हैं, ये तो आपको पहले ही पता होना चाहिए। उत्तर प्रदेश जो है वो उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार, इन आठ स्टेट्स के साथ जो है वो अपनी सीमा साझा करता है।
भारत के पूर्वी तट को कोरोमंडल और पश्चिमी तट को मालाबार तट कहते हैं, ये भी आपने पता याद रखना है। और भारत के उत्तर पश्चिम में पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान स्थित है, उत्तर में चीन, नेपाल और भूटान, म्यांमार और पश्चिम बंगाल के पूर्व में बांग्लादेश स्थित है। दक्षिण में हिंद महासागर है और यहाँ मन्नार की खाड़ी और पाक जलडमरूमध्य भारत को श्रीलंका से पृथक करते हैं, यानी कि अलग करते हैं, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारत कितनी तरफ से समुद्र से घिरा हुआ है? तो जो भारत है वे आपका पता है आपको तीन तरफ से, तीन तरफ से ये समुद्र से घिरा हुआ है। कहाँ से? पूर्व में बंगाल की खाड़ी, पश्चिम में अरब सागर और दक्षिण में हिंद महासागर है। तो तीन तरफ से ये समुद्र से घिरा हुआ है, ये आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। और बात करते हैं मैकमोहन रेखा के बारे में। तो मैकमोहन रेखा जो है वो भारत और चीन के बीच एक अंतर्राष्ट्रीय सीमा है और रेड क्लिफ सीमा जो है वो भारत और पाकिस्तान के बीच अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाती है, ये आपने याद रखना है। उसी तरह भारत देश में दस हिमालय राज्य हैं। तो दस हिमालय राज्य राज्य जो हैं वो कौन कौन से हैं? हिमाचल प्रदेश हो गया, सिक्किम हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, नागालैंड हो गया, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, जम्मू कश्मीर अब यूटी है और उत्तराखंड। ये नौ स्टेट्स जो है वो आपके हिमालय राज्य है, राज्य हैं, ये आपने याद रखना है। उसी तरह एग्ज़ाम में क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था कि मन्नार की खाड़ी जो है वो कहाँ पर स्थित है? तो मन्नार की खाड़ी जो है वो तमिलनाडु के पूर्व में स्थित है। और सबसे अधिक सबसे अधिक आठ राज्यों को किस सीमा रेखा छूती है, किस राज्य की? तो उत्तर प्रदेश की। ये क्वेश्चन भी पूछा गया था। इंदिरा पॉइंट कहाँ पर स्थित है? अंडमान निकोबार में है। उसी तरह उसी तरह क्वेश्चन पूछा गया था कि which state has its border with China and Nepal. Option दिए थे उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार और असम कि कौन सी स्टेट जो है, कौन सा राज्य है जो चीन चीन और नेपाल के साथ अपनी सीमा साझा करता है। तो ये आपने याद रखना है उत्तराखंड। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत विश्व के किस कितने स्थान पर है? तो क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत जो है वो सातवें स्थान पर है, ये भी आपने याद रखना है। भारत में सबसे बड़ा दिन कौन सा होता है? इक्कीस जून होता है, ये आपने याद रखना है। और भारतीय और भारत में सबसे बड़ा दिन इक्कीस जून होता है। और भारतीय मानक समय जो है ग्रीनविच मीन टाइम से कितना आगे है? तो ये आपको होता है पाँच घंटे तीस मिनट जो है वो आगे है। और क्वेश्चन पूछा गया था कि कर्क रेखा जो है, आपको मैंने बता दिया कि कर्क रेखा भारत के कितने राज्य से होकर गुजरती है, तो ये आठ राज्यों से होकर गुजरती है। और एग्ज़ाम में पूछ लिया जाता है, आपको ऑप्शंस वहाँ दिए होंगे कि निम्नलिखित किस राज्य में से कर्क रेखा जो है वो नहीं गुजरती है। तो आपको आठ स्टेट्स के तो वो नाम पता ही होने चाहिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन जो है वो कई बार पूछा गया है।
उसी तरह क्षेत्रफल की दृष्टि से भारतीय, भारत का जो सबसे बड़ा राज्य है वे कौन सा है? वे राजस्थान है, ये तो आपको पता ही है। उसी तरह भारत का, भारत में विश्व का कितना भौगोलिक क्षेत्र है? तो दो दशमलव दो दशमलव चार दो प्रतिशत है, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। भारत का सीमांत गति जल क्षेत्र, भारत का सीमांत गति जल क्षेत्र कितने समुद्री मील, मीलों तक फैला है? तो वो बारह मील तक फैला है, ये आपने याद रखना है, इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि देशांतरों में से कौन सा एक भारतीय मानक समय को निर्धारित करता है? तो कौन करता है? तो बयास बयासी दशमलव पाँच डिग्री ईस्ट जो है, ये देशांतर जो है वो भारतीय मानक समय को निर्धारित करता है, इंपॉर्टेंट है, ये आपने याद रखना है। अगले प्रश्न पे चलते हैं। इसमें बोला गया कि गुजरात, पंजाब, राजस्थान, हरियाणा में से पाकिस्तान के साथ किस राज्य की सीमा स्पर्श नहीं करती है? तो हरियाणा स्टेट की, हरियाणा स्टेट की जो सीमा है वो पाकिस्तान के साथ सीमा साझा नहीं करती है। बाकी गुजरात हो गया, राजस्थान हो गया और पंजाब हो गया, इन इन स्टेट्स की जो सीमा है वह पाकिस्तान के साथ सीमा साझा करती है। अब बात करते हैं कौन-कौन से स्टेट्स हैं इंडिया के, यूटीज़ हैं जो चीन के साथ सीमा साझा करते हैं। तो पाँच, ये आपने याद रखना है, चार स्टेट्स हैं, एक यूटी है। तो पहले बात करते हैं चीन के साथ कौन-कौन से राज्य जो हैं सीमा साझा करते हैं। हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर भी करता है, यूटी है, ये आपको पता है, और लद्दाख हो गया। और नेपाल के साथ कितने स्टेट्स जो हैं वो सीमा साझा करती हैं? तो नेपाल के साथ पांच स्टेट्स जो हैं वो सीमा साझा करती हैं। कौन-कौन सी हैं? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड हो गया, बिहार हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, सिक्किम हो गया। इन पांच, ये पांच स्टेट्स जो हैं वो आपकी नेपाल के साथ सीमा साझा करती हैं। बात करते हैं बांग्लादेश के बारे में, तो बांग्लादेश, बांग्लादेश कंट्री के साथ कितनी सीमा साझा करती हैं? तो बांग्लादेश के साथ पांच राज्य जो हैं वो सीमा साझा करते हैं। पश्चिम बंगाल हो गया, असम हो गया, मेघालय हो गया, त्रिपुरा हो गया, मिजोरम हो गया। ये पांच स्टेट्स जो हैं वो बांग्लादेश के साथ सीमा साझा करती हैं। बात करते हैं पाकिस्तान के साथ, पाकिस्तान के साथ तीन राज्य जो है वो सीमा साझा करते हैं। कौन कौन से? गुजरात, राजस्थान, पंजाब और जम्मू कश्मीर जो है वो एक यूटी है, केंद्र शासित प्रदेश है, ये भी पाकिस्तान के साथ सीमा साझा करता है। बात करते हैं म्यांमार के बारे में, जिसे पहले बर्मा के नाम से जाना जाता था। तो म्यांमार के साथ कौन कौन सी स्टेट जो है सीमा साझा करती हैं? अरुणाचल प्रदेश हो गया, नागालैंड हो गया, मणिपुर हो गया, मिजोरम हो गया। ये चार स्टेट्स जो हैं वो आपकी म्यांमार के साथ सीमा साझा करती हैं। बात करते हैं भूटान के बारे में। भूटान देश के साथ, भूटान देश को लैंड ऑफ थंडरबोल्ट कहा जाता है। थिम्पू इसकी जो है राजधानी है। भूटान के साथ कौन कौन सी सीमा जो है, कौन कौन से राज्य जो हैं वो सीमा साझा करते हैं? तो भूटान के साथ सिक्किम हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया, असम हो गया, अरुणाचल प्रदेश हो गया, ये चार स्टेट्स जो हैं वे सीमा साझा करती हैं। और अफ़गानिस्तान के साथ कौन सी क्वेश्चन पहले पूछा गया था कि कौन सा राज्य जो है वो अफगानिस्तान के साथ सीमा साझा करता है। जम्मू कश्मीर उसका आंसर था, लेकिन जम्मू कश्मीर अब राज्य नहीं है। अब इसे दो अलग यूटीज़ में विभाजित कर दिया गया है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख में। अभी प्रेजेंट में भारत के कितने राज्य हैं? अट्ठाईस राज्य हैं और आठ जो हैं वो यूटीज़ हैं, ये आपको पता होना चाहिए। उसी तरह क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि विश्व के मानचित्र पर भारत जो है वो किस गोलार्ध में स्थित है, किस हेमिस्फीयर में स्थित है? तो नॉर्थ हेमिस्फीयर में और पूर्वी गोलार्ध में स्थित है, ये आपने याद रखना है। और बात करते हैं भारत के जो शीर्ष क्षेत्रफल वाले जो राज्य हैं वे कौन कौन से हैं? तो सबसे बड़ा राज्य जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का वे कौन सा है? वे राजस्थान है। राजस्थान के बाद किसका स्थान आता है? राजस्थान के बाद मध्य प्रदेश आता है। मध्य प्रदेश के बाद महाराष्ट्र आता है और महाराष्ट्र के बाद उत्तर प्रदेश आता है, ये भी आपने याद रखना है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे कम, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे सबसे कम क्षेत्रफल वाला जो राज्य है वे कौन सा है? वे आपका गोवा है। जनसंख्या के आधार पर सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश है। और सबसे छोटा जो है जनसंख्या के हिसाब से भी आपका सिक्किम है, ये भी आपने याद रखना है। एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछा गया है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से टॉप एरिया डिस्ट्रिक्ट जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा जो डिस्ट्रिक्ट है वे कच्छ जिला है, जो कि गुजरात स्टेट में स्थित है। और इसका जो क्षेत्रफल है वो पचपन सॉरी पैंतालीस हज़ार छः सौ बावन किलो वर्ग किलोमीटर है, ये आपने याद रखना है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने जियोग्राफी के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो मैंने आपको आगामी H P J B T commission, S I conductor, J O I T post code नौ सौ पैंसठ, पंचायत ऑडिटर, पटवारी और वेरियस एग्ज़ाम जो आने वाले समय में कंडक्ट किए जाने हैं, उन सभी एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन जो होंगे वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स आपने करना क्या है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं, क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो, Instagram आईडी का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। तो थैंक यू फ्रेंड्स।